नमस्कार दोस्तो टार्गेट टेकनिशन यूटूब चैनल में आपका बहुत-बहुत स्वागत है आज दोस्तो आज मैं आपको डियोल स्टाटर की कंट्रोल वाइरिंग बताऊंगा मैं पहले ही पहले इसका डागराम मैंने आपको आपको बता दिया है अगर आपको चाहिए तो मैं आपको सेजेशन में डाल दूँगा ऑई-मार्क में तो आप वहां से इसका डागराम देख लेंगे और उस्सुक्री में मैं आपको क काइन गरे वाइरिंग बताऊंगा कि काम करते हैं और दोस्तो तो आप यह देख लिए कि उसमें किया-पैस उमान की जंद पड़ रिले और एक हमकों चाहिए इतना आपकों सहिए तोर्षालो ہोगे कि आइंग निवी मुत कर देता हूं उसके बास मैं आपको जुऌन जुटी होतीnoc क्या होगा वीडियो ज्यादा लंबा forte 회on बीड़ो ज्यादा लंबा नहों इस वज़े से मैं आपको कंट्रोल वैरिंग पहले कर देता हूं मैं फिर मैं आपको step by step सब कुछ लाव जैसे कि आप दिख रहे होंगे कि मैंने कर दिया है और दोस्तों मैं आपको इसको शेख करके दिखाता हूं कि यह हमारा कैसे होगा आ अगर हम। हम क्रेंगे दैंकर घॉट हो गया और अगर उसकों को वापत बंद करना है तो यह वर बंद हो गया सुल जर्टक हो गया वह बंद नियुक्ति शहरा तो यह बंद हो गया दो चालूघ्यां और यह बंद है जो आपको इसकी पूरि कंट्ल बारिंग आपको बता दूँ तो यह हमारे मेन सप्लाई के वायर है तो यह आप देख रहा होंगे यह मेन सप्लाई के वायर है इससे हमने आउटपूट निकाल लिया ठीक दोस्तों फिर हमने यह पॉइंट को देख रहा हुगा यह फंचान भी में जाएगा दोस्तों अगर आप दिख रहा होगा कि यह पंचान बें जाएगा दोस्तों अगर आपको दिख रहाऊगा यह पन्चान में जोस्तों कॉमन है उसको मैंने पहले भी रिलेग अबारे में आपको इस पर वीडियो बना चुका हूं आप डिस्किप्सन में आपको मिल जाएगा और आपको अजिस्टेट वीडियो में भी आपको मिल जाएगा वहां से आप है कि 9519v में क्या होता है वहाँ पे आपको दिख जाएगा जोकुप मैंने आपको पर विडियो में कि जो पंचान बे हुता है वह हमा parent होता हुँ स्यांव होता है यह कि जो हमारा फिश्यस में ज़लेगा और फिरी में रहेगा और दो lessons और उसके में देंगे तो हम 96 से निकलने बाद को निकलने और से निकलने के बाद रशी यह मारा श्टार्ट इसटॉफ कि एन्सी में जाएको इस तरॉफ के इस्टार्ट के नों में जाएगा गाईस्के बाद स्टेक्ड इतर इन् know में जाएगा सप्राइब पहुंच गई उसके बाद दोस्तों हम स्टॉप की आउटपूट से या फिर स्टार्ट की इन्पूट से हम एक होल्डिंग के लिए एक वायर उठाएंगे और हम कॉंटेक्टर की या अगर कॉंटेक्टर में अगर अवेलिबल है अन्नों पॉइंट तो ठीक है न सकते हैं लेकिन इसमें क्या है कि इसमें अलग से एन्नों पॉइंट है जिसों अब देख रहें तिरह और चौदा इसमें एन्नों पॉइंट है इसके बाद फिर जो घूल्डिंग के लिए वॉयर आएगा वो एन्नों में चला जाएगा एम जहां से जब हमारा कॉंटेक्ट hold जाएगा यानि कि अगर हम यह वाला wire अगर हम अगर यह holding वाला wire हम जो निकाल देंगे तो इसको हम दबाएंगे start करेंगे तो हमारा start हो जाएगा फिर यह जो है इसकी छूड़ जाएगा मैं आपको करके दिखा जाता हूँ तो दोस्तों जैसे कि आप देख रहे होंगे कि मैंने यह जो वायर यहां पर लगा हुआ था निकाल दिया है अब मैं अगर इसको आपको दबा के दिखाऊंगा तो दोस्तों अब मैं आप इसको चालू करूं तो दोस्तों यह हमारा चालू हो गया अब यह देखिए देखिए खोलड हो रहा है हम चोड़ते रहा हूं यह बंद हो जाह रहा है फिर मैं वापस इसको दबार है रहा हूं होल्ट हो चूड जा रहा हूँ तो दोस्तों यह हमको वायर है Olha五 iqy के ऐसी यह फिर यह के इन्पूट से हमको यह even में चिला गया तो जैसे हमने इसको a wanted चछा गया लेकिन फिर जैसे चुञते हिसको छोड़ देंगे न तो यह हमारा हमारा मोटर जो बंद हो जाएगा हमारे डियून स्ट्रटर अनॉल हो जैसे एक बार होल्ड हो गया तो यह तुरह न न न गरूसद!」 कि यह आप देखर होगे तुरह झाओ यह ढार कार्ण प्रेश को तुरह जाएगए इसके एड हमार पाइंटर साथ दीम प्रती होगा दूस्तों मैं वो यहने वापस से यिवधार मैंने इसमें लगँ में लगा दिया है आप देखिए मैं को कर दिखा रहा हूं यहमार से provided तुस्तों यह मत कि टेस्टर हमारी में जल रहा है ति दोस्तों पर यहां पर और इसको पर अपर यह यहां भी आ रही है फिर इसके बाद यह जो हमारी होल्डिंग वाल पॉइंट है यह यहां पर दे दिया एवन में तो यह हमारा कंटिन्यू में होल्ड हो गया तो मैं आपको इसका कंट्रोल डायग्राम सजिस्टेट में आपको डाल दूँगा आई मार्क पे तो आप वहां से देख लेना वो डायग्राम था और यह हमारा प्रेट्रिकल है डियोल स्टाटर का तो दोस्तों मुझे उमीद है कि आपको यह डियोल स्टाटर समझ में आ गय कोशिस की है कि पूरा कवर करने की लेकिन दोस्तों अगर तब भी कुछ छूड़ गया हो तो मुझे आप कमेंट करके बताईएगा मैं आगे फिर से आपको कंट्रोल वारिंग आपको बता दूँगा और इसका पावर कनेक्शन करने के लिए आप अगर आप कमेंट करेंगे बताएंगे तो मैं आपको इसका पावर डियागराम और प्रेक्टिकल मैं आपको वीडियो बनाकर दिये दूँगा तो अगर आपको वीडियो अच्छा लागा हो तो चैनल को सस्क्राइब कर दिजएगा सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन के बटन जोड़ देबा कर दिजएगा और वीडियो को एक लाइक भी कर दिजएगा अगर आपको वीडियो पसंद आया हो नमस्कार दूस्तों